Hello friends, welcome to my channel जय हो माता करवा। आज मैं आपके साथ करवा चौथ व्रत की पूजा कैसे करते हैं इसका वीडियो शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। करवा चौथ का व्रत सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु की कामना करते हुए निर्जला व्रत रखती हैं और शाम को चंद्रमा को अर्घ देने के बाद पति के हाथों से पानी पीकर अपना व्रत खोलती हैं। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। करवा चौथ की पूजा करने के लिए सबसे पहले हम फर्श को साफ करके उस पर चौक बना लेंगे। चौक बनाने के लिए हमने यहाँ पर चावल का एपन लिया है। इस तरह का आप चावल का एपन बना सकते हैं। मैं इसी से चौक बनाऊंगी। यदि आप चौक बनाना नहीं जानते हैं तो आप सिंपल सा अष्टदल कमल बना लीजिए या फिर स्वास्तिक भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर चावल के एपन में थोड़ा सा कलर मिला लिया है ताकि जब मैं अष्टदल कमल या फिर चौक बनाऊं तो कैमरे में अच्छे से दिखाई दे। आप बिना कलर मिलाए भी अष्टदल कमल, स्वास्तिक या फिर चौक बना सकते हैं। तो इस तरह से हम सिंपल सा अष्टदल कमल बना लेंगे। अष्टदल कमल बनाने के लिए या फिर चौक बनाने के लिए आप आटे का या फिर रंगोली वाले कलर का भी प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने अष्टदल कमल बना लिया है। अष्टदल कमल बनाने के बाद अब हम इस पर थोड़ा सा अनाज रख देंगे। अनाज में आप चावल या फिर गेहूं या जौ कुछ भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद हम चौक के ऊपर चौकी रखेंगे जिस पर मैंने लाल कपड़ा बिछा लिया है। लाल कपड़ा नया होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। चौकी लगाने के बाद अब हमने यहाँ पर करवा चौथ माता की फ़ोटो ली है। इस तरह की हमने फ़ोटो ली है जो कि मार्केट में आसानी से मिल जाती है। यदि आपको फ़ोटो नहीं मिलती है तो आप करवा चौथ माता का कैलेंडर भी ले सकते हैं जिसको आप दीवार पर लगा लीजिए। अब हमने करवा चौथ माता की फ़ोटो विराजित करने के लिए चावल का आसन दिया है। उसके बाद हमने उस पर करवा चौथ माता की फ़ोटो विराजित कर दी है। इसके बाद हमने करवा चौथ की कथा की किताब ली है जिसको हमने करवा चौथ माता की फ़ोटो के पास ही रख दिया है। अब हमने यहाँ पर चावलों का आसन दिया है जिस पर हम शिव परिवार की मूर्तियाँ विराजित करेंगे। यहाँ पर हमने शिव परिवार की मूर्तियाँ मिट्टी से बनाई हैं जिसमें हमने भगवान शिव को बनाया है, गौरी माता को बनाया है और गणेश जी को बनाया है। आप चाहें तो गणेश जी सुपारी से बनाकर भी विराजित कर सकते हैं। इसके अलावा आप यदि शिव परिवार मिट्टी से नहीं बनाना चाहते हैं या फिर आपके पास टाइम नहीं है तो आप शिव परिवार की फ़ोटो भी पूजा में विराजित कर सकते हैं, परंतु शिव परिवार को आप पूजा में अवश्य शामिल कीजिएगा। इसके बाद हम कलश की स्थापना करेंगे। कलश की स्थापना करने के लिए हमने यहाँ पर कलश ले लिया है जिस पर हम कलावा बांध लेंगे। कलश के मुख पर हमने कलावा बांध लिया है। कलावा बांधने के बाद अब हम इसमें सबसे पहले शुद्ध जल डालेंगे। शुद्ध जल डालने के बाद हम इसमें गंगा जल डालेंगे। गंगा जल डालने के बाद अब हम इसमें हल्दी की गांठ डालेंगे, सुपारी डालेंगे, सिक्का डालेंगे, पुष्प डालेंगे। इसके बाद हम इसमें रोली, चंदन और अक्षत भी डालेंगे। कलश का जल मीठा करने के लिए थोड़ा सा मिठाई का पीस या फिर बतासा डालेंगे। इसके बाद हम इसमें अशोक के पत्ते लगाएंगे। आपके पास आम के पत्ते हों तो आप वो भी लगा सकते हैं। अशोक के पत्ते पर हमने पहले ही रोली से उसको टीक लिया है। इसके बाद हम इसमें अशोक के पत्ते लगा लेंगे।
कलश के मुख पर अशोक के पत्ते लगा लिए हैं। उसके बाद हमने उस पर अनाज के लिए कटोरी रखी है। कटोरी में हम कोई भी अनाज रखेंगे, जैसे कि यदि आपके पास चावल हैं तो आप चावल रख सकते हैं, गेहूं भी रख सकते हैं, इसके अलावा आप जौ भी रख सकते हैं। अब हम इसमें दीपक रखेंगे क्योंकि हम दीप कलश की स्थापना कर रहे हैं। नारियल के कलश में आप नारियल रख सकते हैं, परंतु हम करवा चौथ की पूजा में दीप कलश की स्थापना करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक देसी घी का दीपक रख दिया है। अब हमारा कलश तैयार हो गया है। इसको हम चौकी पर विराजित करेंगे। चौकी पर विराजित करने के लिए हम इसको चावलों का आसन देंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, बिना कलश स्थापना किए भी आप करवा चौथ की पूजा कर सकते हैं, लेकिन किसी भी पूजा में कलश स्थापना करना बहुत शुभ माना जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर कलश स्थापना की है। यदि आप नहीं करना चाहते हैं तो आप बिना इसके भी करवा चौथ की पूजा कर सकते हैं। तो हमने चौकी पर चावलों का आसन दे दिया है, उस पर हमने कलश को विराजित कर दिया है। अब हमने यहाँ पर मिट्टी के करवे ले लिए हैं, जिनके मुख पर हम कलावा बांध लेंगे। करवा चौथ की पूजा में हम जितने भी कलश, करवा और जल का कलश जो भी प्रयोग करते हैं, उन सभी के मुख पर हमें कलावा बांधना होता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो मैंने यहाँ पर दो करवा प्रयोग किए हैं पूजा में, जिनको हम करवा फेरने के लिए प्रयोग करेंगे। यदि आपके यहाँ पीतल के या तांबे के करवा प्रयोग किए जाते हैं तो आप वो भी प्रयोग कर सकते हैं, या फिर कलश प्रयोग किए जाते हैं तो आप वो भी प्रयोग कर सकते हैं। तो हमने दोनों के मुख पर कलावा बांध लिया है। अब हम दोनों करवों को भर लेंगे। यदि आपके यहाँ एक करवा भरा जाता है तो आप एक करवा भरें, हमारे यहाँ दोनों भरे जाते हैं तो हम दोनों करवा भर लेंगे। करवे में हम पहले चौरा भरेंगे, जिसको हम पोहा बोलते हैं। यदि आपके यहाँ ड्राई फ्रूट्स वगैरह भरे जाते हैं या जो भी चीज़ आपके यहाँ भरी जाती है नियम के अनुसार, वो आप करवा में भरें। हमारे यहाँ जो चीज़ भरी जाती है करवा में, हम वो भर रहे हैं और वो आपको बता रहे हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर पोहा भरा है, जिसको चिवड़ा बोलते हैं। दोनों करवों में हम भर लेंगे। इसमें एक करवा माता पार्वती का होता है, दूसरा करवा हमारा होता है। जब हम करवा बदलेंगे तो माता पार्वती से बदलेंगे। इस तरह से हम दोनों करवों में बराबर बराबर चीज़ बराबर मात्रा में भरेंगे। करवा में चिवड़ा भरने के बाद अब हमने यहाँ पर पाँच पाँच पूड़ियाँ ली हैं, जो कि हम दोनों करवों में रख देंगे। आप साथ साथ पूड़ियाँ भी करवे में रख सकते हैं। पूड़ियों के अलावा हमारे यहाँ करवे में चावल की पिन्नियाँ भी भरी जाती हैं, जिनको चावल के लड्डू भी बोलते हैं। इसके अलावा मिठाई भी भरी जाती है, सफ़ेद मिठाई भरी जाती है बराबर मात्रा में दोनों करवों में, और दक्षिणा भी रखी जाती है। चावल की पिन्नियाँ करवा चौथ के लिए कैसे बनाई जाती हैं, इसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, करवा चौथ की संपूर्ण पूजा सामग्री का वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। तो हमने दोनों करवों में बराबर मात्रा में, यानी कि मैंने यहाँ पर दोनों करवों में पाँच पाँच पिन्नियाँ भरी हैं। आप अपने हिसाब से सात सात पिन्नियाँ भी भर सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो। मैंने हमेशा पाँच पाँच की मात्रा में ही भरा है तो मैं वैसे ही करती हूँ। पिन्नियाँ भरने के बाद हम दोनों करवों में बराबर मात्रा में मिठाई भी भर देंगे। हमारे यहाँ सफ़ेद मिठाई करवे में भरी जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, दोनों करवों में हम बराबर मात्रा में दक्षिणा भी रखेंगे। जैसे कि मैंने एक करवा में ग्यारह रुपये रखे हैं तो हम दूसरे करवा में भी ग्यारह रखेंगे। इस तरह से हमारा करवा भर के तैयार हो गया है। अब हम इस पर ढक्कन लगा देंगे और इसके ऊपर हम दीपक रखेंगे। घी का दीपक हम दोनों करवों पर जलाएंगे।
करवा हमने भर करके तैयार कर लिए हैं। अब हम चंद्रमा को अर्घ देने वाले जल का करवा भी तैयार कर लेंगे। यह करवा पीतल का या फिर तांबे का होता है और यह करवा मायके की तरफ से दिया जाता है। इस करवे को हम हर साल यूज करते हैं। इस करवे को हर साल नहीं बदला जाता है, जबकि मिट्टी के करवे हम हर साल नए ले सकते हैं। इस करवे में हम चंद्रमा को अर्घ देने के लिए शुद्ध जल भरेंगे। उसमें हम रोली, अक्षत और चंदन डालेंगे। इसके अलावा हम इसमें पुष्प डालेंगे और मीठा करने के लिए थोड़ी सी मिठाई या फिर बतासा डाल सकते हैं। इसके बाद हम इस पर एक प्लेट रख करके इस पर भी हम देसी घी का दीपक जलाएंगे। इस करवे को हम करवा माता के आगे चावलों का आसन दे करके विराजित कर देंगे। जब हम चंद्रमा को अर्घ देने जाएंगे तो इस करवे को साथ लेकर के जाएंगे। अब हम पूजा प्रारंभ करेंगे। पूजा प्रारंभ करने के लिए हम दीपक को चावलों का आसन देंगे और दीपक को प्रज्वलित करेंगे। दीपक प्रज्वलित करने के बाद अब हम कलश का दीपक भी प्रज्वलित कर देंगे। इसके अलावा हम चंद्रमा को अर्घ देने वाला दीपक अभी प्रज्वलित नहीं करेंगे। जब हम चंद्रमा को अर्घ देने जाएंगे उसी समय हम उस दीपक को प्रज्वलित करेंगे। यदि आप इसी समय यह दीपक प्रज्वलित करते हैं तो आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपका दीपक तब तक जलना चाहिए जब तक कि आप चंद्रमा को अर्घ ना दे दें। यह दीपक आपका बीच में बढ़ना नहीं चाहिए। आप इसमें घी की मात्रा लगातार बढ़ाते रहें, इसका आप ध्यान रखें। अब हम पूजा प्रारंभ करेंगे। पूजा प्रारंभ करने के लिए सबसे पहले हम गणेश जी को रोली लगाएंगे, उसके बाद हम माता पार्वती को रोली लगाएंगे। अब हम गणेश जी और माता पार्वती दोनों को हम अक्षत चढ़ाएंगे। गणेश जी और माता पार्वती की पूजा करने के बाद अब हम भगवान शिव को चंदन लगाएंगे, उनको हम रोली नहीं लगाएंगे। इसी तरह से हम चंदन माता पार्वती और भगवान गणेश को भी लगा देंगे। आप चाहें तो भगवान शिव का, माता पार्वती और गणेश जी का पंचामृत से अभिषेक भी कर सकते हैं। भगवान शिव को भी हमने अच्छा चढ़ा दिया है। इसके बाद हम कलश पर रोली से स्वास्तिक बनाएंगे। स्वास्तिक बना लेने के बाद अब हम कलश पर रखे दीपक का भी रोली अक्षत चंदन से पूजन कर देंगे। इसी प्रकार हम कलश का भी रोली और अक्षत चंदन से पूजन कर देंगे। अब हम कलश को वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करेंगे। इसके बाद हम भगवान शिव को भी वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करेंगे, भगवान गणेश को भी हम कलावा अर्पित करेंगे और माता पार्वती को भी हम कलावा अर्पित करेंगे। ये सब करने के बाद अब हम करवा माता की फोटो की पूजा करेंगे। करवा माता की फोटो की भी हम रोली और अक्षत से पूजा करेंगे। करवा माता की फोटो में जितने लोग हैं, जो जो लोग हैं, उन सभी को हम रोली और अक्षत लगाएंगे। फोटो की पूजा करने के बाद अब हम किताब का भी रोली अक्षत चंदन से पूजन कर देंगे। इसके बाद हम माता पार्वती, भगवान शिव और गणेश को हम एक पुष्प अर्पित करेंगे। इसके बाद हम एक कलश को भी पुष्प अर्पित करेंगे। पुष्प अर्पित करने के बाद अब हम माता करवा की फोटो पर भी फूलों की माला पहनाएंगे। अब हम करवा माता को भोग लगाएंगे। भोग में आपने जो भी बनाया है, कच्चा पक्का खाना जो भी आपने बनाया है, आपके यहाँ जो भी बनाया जाता है उसका भोग अवश्य लगाएं। माता को आप जो भी भोग लगाएं उसमें प्याज लहसुन नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। इसके अलावा किसी किसी के यहाँ करवा में जो भी भरा जाता है उसका भोग लगाया जाता है, तो मैंने उसी का भोग लगाया यहाँ पे। इसके बाद मौसमी फल भी माता करवा को भोग में अवश्य अर्पित करें। अब हमने माता पार्वती और करवा माता के लिए जो भी सुहाग सामग्री ली है वो हम माता करवा और पार्वती माता को अर्पित करेंगे और अर्पित करने के बाद उसको हम माता के पास चौकी पर ही रखेंगे।
अब हम माता पार्वती को आलता लगाएंगे। आलता लगाने के बाद अब हम माता पार्वती को सिंदूर दान करेंगे। हम माता पार्वती को 5 बार सिंदूर दान करेंगे, आप 7 बार भी कर सकते हैं। करवा चौथ की पूजा में करवा माता को और पार्वती माता को सिंदूर दान अवश्य करना चाहिए। इसे सुहाग देना बोला जाता है और पूजा करने के बाद माता से सुहाग अवश्य लेना चाहिए। अब हम भगवान गणेश को हल्दी की गांठ और सुपारी भी अर्पित कर देंगे। अब हम करवा फेरेंगे। करवा फेरने के लिए हमने जो मिट्टी करवा भर करके तैयार किए हैं उनको हम चौकी पर विराजित करेंगे। चौकी पर विराजित करने के लिए हम उनको चावलों का आसन देंगे। करवा हमने चौकी पर विराजित कर लिए हैं। इसके बाद करवे पे जो दीपक रखे हैं उनको भी हम प्रज्वलित कर लेंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको आगे वीडियो में भी बताया है कि इसमें एक करवा माता पार्वती का होता है और दूसरा करवा स्वयं का होता है, यानी कि जो पूजा करते हैं उनका होता है। तो इसमें लाल वाला करवा मैंने माता पार्वती का माना है और पीला वाला करवा मैंने स्वयं का माना है। इसके लिए दोनों करवा की हम चरण वंदना करेंगे। उसके बाद हम दोनों करवा की रोली और अच्छे से पूजा करेंगे और करवा के ऊपर जो दीपक रखे हैं उनकी भी हम रोली और अच्छे से पूजा कर देंगे। अब हम करवा फेरेंगे, जिसके लिए हमने हाथों को इस तरह से क्रॉस कर लिया है और हम मन ही मन माता करवा का ध्यान करेंगे, माता पार्वती का ध्यान करेंगे, बोलेंगे जय माता करवा, जय माता करवा, और इस तरह से हम एक बार करवा फेर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने एक बार करवा फेर लिया है। इसके बाद हम दूसरी बार करवा फेरेंगे। इसी तरह से हम 7 बार करवा फेरेंगे। तो हमने दूसरी बार भी करवा फेर लिया है, 3 बार, 4 बार, 5 बार, 6 बार और 7 बार। इस तरह से हमने माता पार्वती से करवा फेर लिया है। अब हम फिर से दोनों करवों की चरण वंदना कर लेंगे। अब पीला वाला करवा जो कि मैंने स्वयं का माना था वो माता पार्वती का हो गया है और लाल वाला करवा जो मैंने माता पार्वती का माना था वो मेरा हो गया है। इस तरह से हमने करवा माता पार्वती से फेर लिया है। इसे करवा फेरने की विधि भी बोलते हैं। अब हमसे पूजा में जो भी कमी रह गई हो उसके लिए हम माता पार्वती को, सभी भगवान को और करवा माता को दक्षिणा अर्पित करेंगे। दक्षिणा अर्पित करने के बाद हम सभी भगवान की आरती करेंगे। पहले गणेश भगवान की करेंगे, फिर माता पार्वती की करेंगे, करवा माता की करेंगे और भगवान भोलेनाथ की भी हम आरती करेंगे। आरती करने के बाद सभी भगवान को जल भी अर्पित करेंगे। अब हम माता करवा से अपने पति की लंबी आयु की कामना करेंगे, अपने परिवार की सुख समृद्धि की कामना करेंगे। इसके बाद हम सभी भगवान के चरण स्पर्श करेंगे और आशीर्वाद लेंगे। अब हम पार्वती माता से सुहाग लेंगे। हमने पार्वती माता को 5 बार सिंदूर दान किया था, इसलिए हम माता से 2 बार सुहाग लेकर के अपनी मांग में लगाएंगे। ध्यान रहे कि अपने साड़ी का पल्लू हाथ में लेकर के रिंग फिंगर से ही सिंदूर अपनी मांग में लगाएं। इसे सुहाग लेने की विधि भी बोलते हैं। तो इस तरह से हमारी करवा चौथ की पूजा संपूर्ण हो जाती है।
यहाँ पर हमने सासू माँ को देने के लिए साड़ी भी रखी है, जिसमें हमने कुछ सुहाग का सामान लिया है और दक्षिणा भी रखी है। जब हम सासू माँ को देंगे तो उनको मिठाई का डिब्बा भी इसके साथ में देंगे। आप यह ध्यान रखें कि जब हम करवा चौथ की पूजा करते हैं तो इसको भी माता के पास में रखते हैं, तो इसलिए मैंने इसको भी माता के पास में रखा है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। कमेंट में जय करवा माता अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद। जय हो करवा माता।